हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं विकास कुमार आप सभी का अपने इस YouTube channel Aryabhatta classes Narkatiaganj पर स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने एक क्लासरूम कोर्स शुरू किया हुआ है और इसके वीडियोज आ रहे हैं, कभी-कभी गैप भी हो जाता है, वो ठीक है क्योंकि ऐसे वीडियो रेगुलर आ रहे हैं। मैंने कई कोर्सेज शुरू कर दिया है इसके कारण, लेकिन आज क्लासरूम कोर्स का ये वीडियो बन रहा है और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 5.5 क्लास ट्वेल्थ मैथ। और ये टॉपिक कौन सा होगा? ये टॉपिक होगा Logarithmic डिफरेंशिएशन, लघुगणक अवकलन। बहुत ही अच्छा टॉपिक है। अगर देखा जाए तो बोर्ड में, चाहे वो बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम हो या सीबीएसई बोर्ड का एग्ज़ाम हो, इसी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो चार नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या बिहार बोर्ड में अब तो दो नंबर के क्वेश्चन कर दिए गए हैं और सीबीएसई में तीन नंबर के भी क्वेश्चंस होते हैं, कभी-कभी पाँच नंबर के भी क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो एक्सरसाइज है 5.5, इसके बेस पर क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है, इसके तीन चार लेक्चर बनेंगे, एक लेक्चर में ये एक्सरसाइज कंप्लीट भी नहीं होगा, लेकिन इसको बेहतर तरीके से समझना है, कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी बताया जाएगा, मैं बताता ही हूँ, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये एक्सरसाइज 5.5 का कंसेप्ट, जिसका नाम है Logarithmic डिफरेंशिएशन। आप सभी बच्चे, गर्ल्स बॉयज, कलम, मेरे पास तो मार्कर है, कलम कॉपी और बुक्स लेकर ही बैठेंगे। वीडियो को दो बार, एक बार में मज़ा नहीं आता है, मुझे पता है, थोड़ा सा अप एंड डाउन हो जाता है, तो वीडियो को दो बार खूब अच्छे से देखें, नोट्स बनाएं और पढ़ाई को कंटिन्यू करें। मैं पढ़ाई करा रहा हूँ। एक बात और, मैंने इसी टर्म में एक नया कोर्स भी सीरीज चालू कर दिया है, जिसका मैंने नाम दिया है calculus सीरीज। एक वीडियो उसका आ चुका है, उसके 25 लेक्चर बनने वाले हैं। आप जितने भी स्टूडेंट्स हैं, गार्जियन हैं, मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो अपने दोस्त जो गार्जियन है, अपने बच्चों को और अपने जितने भी जान पहचान के लोग हैं जिनको इस वीडियो की रिक्वायरमेंट है, ज़रूरत है जानकारी के हिसाब से, या एलेवेंथ ट्वेल्थ में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको ज़रूर बताएं। मैं ये 25 लेक्चर में आपको एक बेहतरीन कंसेप्ट दूंगा, उसके बाद आप धमाल मचा दोगे, गारंटी है मेरी, ठीक है ना। 25 वीडियोज में इतने बेहतरीन मैं डिफरेंशिएशन का कंसेप्ट देने वाला हूँ कि आप धमाल मचा दोगे, मज़ा आ जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग शुरू करते हैं, बातों को यहीं पे ख़त्म करते हैं, शुरू करते हैं Logarithmic डिफरेंशिएशन। देखिए बच्चों, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना ज़्यादा कहा जाए उतना ज़्यादा। देखिए बात आती है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ Logarithmic डिफरेंशिएशन। मैं एक बार चेक कर लूँ कि वीडियो कैसा आ रहा है, ठीक कह सकते हैं। देखिए तो Logarithmic डिफरेंशिएशन की बात चल रही है, तो देखते हैं भाई, यहाँ पर हमने इसको पॉइंट आउट किया। देखिए पढ़ाने का टर्म है तो फास्ट तो पढ़ाएंगे नहीं, ये मैंने पहले भी बता दिया है। इतने आसान भाषा में पढ़ाया जाए कि आपको समझ में आए, ये नहीं कि सर आए और हुड़बुड़ हुड़बुड़ किए और चल दिए, ऐसा नहीं होगा। पढ़ाई एकदम बेहतरीन तरीके से होगा, थोड़ा समय लगेगा लेकिन कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, Logarithmic डिफरेंशिएशन नाम दिया गया है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका बेसिक कंसेप्ट समझेंगे। देखिए सबसे पहले इसका हम लोग बेसिक कंसेप्ट समझते हैं। बेसिक कंसेप्ट मैं बताता हूं, शुरू करता हूं बेसिक कंसेप्ट। देखिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे लॉग के बारे में। मैं यहाँ लॉग को पूरे डिटेल में नहीं बताऊंगा, जितना ज़रूरत है उतना ही बताऊंगा। मैंने आप सभी बच्चों से क्लासरूम में जब आप पढ़ रहे थे तो मैंने बोला भी था कि लॉगरिदम का मैं एक वीक का क्लास करा दूंगा, मतलब एक वीक का कोर्स करा दूंगा, जिससे आपके लॉगरिदम के पूरे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। लेकिन ये पेंडेमिक आ गया, कोरोना आ गया और अभी बहुत सारी परिस्थितियाँ गड़बड़ ही चल रही हैं। मेरा भी तबीयत कभी-कभी ख़राब हो जाता है, सो कभी-कभी वीडियो रुक भी जाता है। लेकिन मैं पूरा डिटेल में तो नहीं जा रहा हूँ लॉग के, लेकिन इतना बता रहा हूँ कि ये चैप्टर आसानी से बन जाएगा। देखिए बेसिक कंसेप्ट में लॉगरिदम फंक्शन के या लॉगरिदम डिफरेंशिएशन के आता है आपको फार्मूला। देखिए बाबू, हम यहाँ पे पाँच छः फार्मूला लिखेंगे, आप समझना, जो बच्चे घर पे बैठे हो समझने की कोशिश करना। हम फार्मूला लिख रहे हैं तो सबसे पहला मेरा फार्मूला है बच्चों, देखो यहाँ पर अगर हमारे पास कभी क्वेश्चन ऐसे आए या टॉपिक ऐसे आए, लॉग एम और एन, ये लॉग है, लॉगरिदम का शॉर्ट फॉर्म लॉग है, एम और एन है। यहाँ पर बेस वगैरह की बातें होती है, कोई बच्चा डिटेल में पढ़ा हो या किसी और टीचर से थोड़ा बहुत समझ रहा हो तो उसको हो सकता है थोड़ा खिचखिच लगेगा। कोई खिचखिच नहीं करना है, मैथ में इतना ही लेकर पढ़ना है, इससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, मेरी प्रॉमिस है आपसे, ठीक है ना। अगर कोई सोचे ना बहुत प्रॉब्लम होगा, एक परसेंट प्रॉब्लम नहीं होगा भाई, ठीक है। देखिए तो इसको लिखेंगे कितना, लॉग एम और एन होगा तो मल्टीप्लाई में है तो इसको लिखेंगे लॉग एम और प्लस लॉग एन। इतने पर क्वेश्चन जब आप आगे कैरी करेंगे हंड्रेड परसेंट आपका क्वेश्चन बन जाएगा, परेशान नहीं होना है। देखिए दूसरा फार्मूला, फार्मूला याद रखिएगा, फार्मूला बहुत ज़रूरत है। यहाँ लिखा हमने लॉग और यहाँ एम और बटा एन, तो जब ये करेंगे तो यहाँ लिखेंगे log m minus log n. याद रखिएगा यहाँ लॉग एम बटा एन है तो एम माइनस एन ऐसे हो जाएगा, log m minus log n. दो फार्मूला हुआ, एक और फार्मूला देखते हैं, छः सात फार्मूला हो जाएंगे इसमें। एक होगा लॉग और यहाँ एम है और एम पर पावर है, यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा, एम पर पावर एन है तो ये पावर कहेगा हम आगे आएंगे, तो जब ये पावर आगे आएगा तो हो जाएगा एन लॉग एम, ये हो जाएगा। तीन हो गया। चलिए एक और समझते हैं, चार नंबर। अगर यहाँ पर लॉग हो और कभी वन लिखा हुआ आ जाए, <laughs> आप मतलब हम हंस देते हैं क्योंकि हंसना तो है ही भाई, हंसने की बात आती है तो हंसना ही पड़ेगा। लॉग वन, देखिए इसका वैल्यू कुछ नहीं होता है। <laughs> देखिए लॉग वन का मतलब होता है लड्डू, जीरो, कुछ नहीं, नथिंग। एक और वैल्यू ले लीजिए, पाँच नंबर, ये भी ज़रूरत पड़ेगा, लॉग ई, ये नेचुरल चीज़ है लॉग का, जब लॉग का डिटेल चैप्टर पढ़ा जाएगा तो और समझ में आएगा। लॉग ई का मान होता है वन।
अगर देखा जाए तो एक दो तीन चार पाँच, इसी पांच फार्मूले की ज़रूरत है इसमें, इससे ज़्यादा फार्मूला की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अभी सोचिए कि खाली ये पाँच को फार्मूला पर बनेगा तो ये गलत है। आप पीछे जितना डिफ्रेंसिएशन का कॉन्सेप्ट समझे हैं, क्लासरूम कोर्स है तो इसमें बहुत सारा पीछे पढ़ा चुके हैं, क्लासरूम में भी पढ़ा चुके हैं, तो उस सब कॉन्सेप्ट आएगा यहाँ पर, लेकिन ये नया चीज़ इतना आपको कैलकुलेट करके रखना होगा। तो प्लीज़ बच्चों, आप सभी, कुछ बच्चे तो मैसेज भी करते हैं, बना के भी भेजते हैं, अब आज नाम ले लेते हैं। लड़कों में आदित्य कुमार मैसेज करते हैं, बना के तो शायद नहीं भेजते हैं, लेकिन लड़कियों में अक्षरा भेजती है, मैसेज करती है, या जो भी हो, आ, क्या बोलते हैं, बना करके भेजना या जो भी हो, अच्छा लगता है। आप बच्चे पढ़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, मन करता है, थोड़ा एनर्जी मिलता है कि बनाइए, थोड़ा समझिए। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कि पूछते हैं कि सर कब वीडियो आएगी, ये और अच्छा लगता है कि हाँ बच्चे भी पजेसिव है पढ़ने के लिए। फिलहाल इसको नोट कीजिए, मैं आगे बढ़ाता हूँ। आशा करते हैं आप नोट कर लिए होंगे। अगर नोट नहीं हो पाया हो तो वीडियो को पॉज कर देंगे और पॉज करके नोट कर लेंगे। और एक और लड़की मोनिका भी है, वो भी मैसेज और बात करती है कि हाँ कब पढ़ाइएगा, क्या पढ़ाइएगा, तो अच्छी बात है, सब कोई पढ़ेंगे तो बेहतर होगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम इस फार्मूले को हटा देते हैं और आते हैं क्वेश्चंस पे। कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्या-क्या हमको बनाना होगा। और जैसा कि मैं पढ़ाता हूँ, आप लोग समझते होंगे कि मैं किताब को हूबहू रटने वाली चीज़ नहीं करता। हाँ, मैं N C E R T book follow करता हूँ और मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि मैं एन सी ई आर टी का एक एक क्वेश्चन बनवाऊंगा। ये मेरी प्रॉमिस है, मैं रटवाने की बात नहीं किया हूँ। हाँ, लेकिन उसके लिए बेसिक कंसेप्ट कौन बताएगा, मैं बताऊंगा भाई। तो बेसिक कंसेप्ट बताऊंगा। तो अभी 5.5 एक्सरसाइज शुरू हो रहा है, लेकिन अभी क्वेश्चन तो मैं कराऊंगा, फिर 5.5 पर आएंगे। तो चलिए देखते हैं। अब देखिए बात समझिए, खूब मज़े से समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है ना। बेसिक कंसेप्ट हो गया, लोगरिथम डिफरेंशिएशन चल रहा है। देखिए अब कह रहा है, क्वेश्चन एक बना देते हैं इसे। देखिए डिफरेंशिएट, थोड़ा छोटा लिख रहे हैं, देख लेना, डिफरेंशिएट, इसी को केवल छोटा रख रहे हैं, X to the power x, यही ना होगा जी, हाँ ठीक है। Differentiate x to the power x with respect to x. एक बार मैं क्वेश्चन मिला लूँ, मुझे तो लग रहा है कि यही क्वेश्चन है, लेकिन अगर इधर उधर जाएगा तो देख लेते हैं मात्र एक बार बच्चों। हाँ ठीक है, x to the power x ही होगा। कर x to the power x को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें, तो आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन है जो आप शुरू से पढ़ रहे हैं उस पर बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर जागरूक कर दे रहा हूँ सभी बच्चों को, लड़कियों को, लड़कों को, कि जब भी x to the power x का डिफ्रेंशिएशन आएगा तो इसको आप लॉगरिदम पर बनाएंगे। लॉगरिदम पर बनाएंगे तो आपके एमसीक्यू का जो ऑप्शन होगा वो मैच कर जाएगा, या जो टीचर्स होते हैं वो भी लॉगरिदम का ही मतलब बनाने का पसंद करते हैं और सोचते हैं कि लॉगरिदम पे बने तो अच्छा लगता है। एकेडमिक नॉलेज बाबू थोड़ा सा अलग होता है, मैं आप लोग से बता चुका हूँ। एकेडमिक है, एकेडमिक में है कि जैसे पढ़ाया जा रहा है लगभग उस तरह करना पड़ता है। आप अपने से बनाओगे ना सही होगा, लेकिन कभी-कभी क्या होगा आपको उतना नंबर नहीं मिल, नहीं मिल पाएगा। तो किताब को, टीचर को फॉलो करना पड़ता है एकेडमिक नॉलेज में। एकेडमिक करिकुलम चल रहा है, इलेवेंथ ट्वेल्थ जो भी है। चलो देखते हैं। तो इसको पहले हम लोग देखते हैं कैसे बनाएंगे। देखो भाई, सबसे पहले सॉल्यूशन लिख देना। एक बार मैं और चेक कर लूँ वीडियो कैसा आ रहा है, रुको, ठीक है। चलो देखो, तो सबसे पहले सॉल्यूशन लिख देना और लिखना लेट, हिंदी में होता है बाबू इसका माना, आप जानते हो, एकदम अच्छे से जानते हो, y बराबर x to the power x। अब चूंकि ये हम पढ़ रहे हैं लॉगरिदम डिफरेंशिएशन, तो ये उसी मेथड पर बनेगा। मैं दूसरे मेथड पर भी इस क्वेश्चन को बनाने के बाद बता दे रहा हूँ, लेकिन पहले देखो। तो सबसे पहले क्या करेंगे, लिखेंगे पूरा डिटेल में मैं बता रहा हूँ। Take log on both sides. Hindi medium वाले बच्चे लिख लें, दोनों तरफ लॉग लेने पर। हिंदी मीडियम के बच्चे लिख लें, दोनों तरफ लॉग लेने पर। अब देखो, जब यहाँ लॉग लोगे तो ये लॉग वाई हो जाएगा और ये हो जाएगा लॉग एक्स का पावर एक्स। ये लॉग वाई का लॉग वाई है बाबू, कोई दिक्कत नहीं, देख। और ये जो महाराज हैं, अभी फार्मूला पढ़ा रहे थे, देखना तीन नंबर फार्मूला पे बताए थे कि लॉग हो एम हो पावर एन हो तो एनवा जो होता है बाहर आ जाता है, एन लॉग एम हो जाता है। तो वही नियम हो जाएगा बाबू यहाँ पर। ये एक्स कहेगा हम तो बाहर आएंगे, फार्मूला है, उसको बर्दाश्त होगा नहीं, ठीक है, उसको बर्दाश्त होगा नहीं, मेरे पढ़ाने का यही तरीका भाई, ठीक है ना, उसको बर्दाश्त नहीं होगा तो बाहर आ जाएगा। तो देखो कैसे होगा, ये एक्स आ जाएगा बाहर। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन लगा दोगे दोनों तरफ। धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं कि एकदम एक एक क्वेश्चन समझ में आए, ना समझ में आई हो सकता है हम पढ़ाएं विकास सर मैथ्स और ना समझ में आए, ऐसा पॉसिबल क्या कहा जाए, इम्पॉसिबल का छोड़िए हटाइए, हो ही नहीं सकता, ठीक है। समझिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर गारंटी है समझ में आएगा। अब यहाँ पर लिखिएगा डी बाई डी एक्स और यहाँ लॉग वाई, यहाँ भी लिखिएगा आप d by d x x log x. अब चलिए, अब यहाँ पर हम लोग इसको लेके चले आए हम अपने घर में। अब कैसे बनाएंगे, तो जिन बच्चों को चेन रूल अच्छे से पता होगा, बेसिक डिफ्रेंसिएशन बनाना आता होगा, उनको यहाँ पे एकदम मज़ा आ जाएगा, ठीक है। देखिए कैसे मज़ा आता है। सबसे पहले बच्चों इसको हम लोग चेन रूल लगा देंगे यहाँ पर, देखो कैसे लगाएंगे, d by d y log y, d y by d x. कहोगे ये वाई लगाने का क्या कंसेप्ट है सर? देखो बाबू, इस लॉग वाले भैया के साथ वाई लगा है, इसलिए यहाँ पर वाई लगा दिया है। और इसको बराबर करने के लिए d y by d x तो लगाना ही पड़ेगा। अब चलो, कहोगे इधर वाले पार्ट को क्या किया जाए सर? अरे भाई इसको गुना के फार्मूला पर, मल्टीप्लाई के फार्मूला पर, प्रोडक्ट के फार्मूला पर तूर दो। इसको कहो कि तुम फर्स्ट फंक्शन हो और इसको कहो कि तुम सेकेंड फंक्शन हो। तो देखो कैसे तूरते हैं, एक्स को बाहर और d by d x log x. अब लॉग एक्स को बाहर डी बाई डी एक्स और एक्स। अब देखो इसको जब बनाना होगा इसको, तो इसका हो जाएगा वन बटा वाई, पहला पटवा का इतना का वन बटा वाई और ये d y by d x.
आ देखो इसको देखोगे तो ये x और log x का डिफ्रेंसिएशन सभी बच्चों को याद होगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और नहीं याद हो तो रिवीजन कर लेना। तो इसका होगा वन बटा एक्स प्लस लॉग एक्स को लॉग एक्स रहने दो बाबू, और इसको कहो तुम एक हो जाओगे, यहाँ एक्स और एक्स कट जाएगा, लिखा जाएगा। देखते हैं एक स्टेप यहाँ पर बच क्या रहा है, one plus log x, one से गुणा होगा तो इतना ही ना आएगा। चलो पहले इतना लिख लो, फिर मैं ऊपर आता हूँ और फिर और समझाता हूँ, पहले इतना नोट कर लो। बोर्ड भर रहा है, मैं चाहता हूँ एकदम क्लियर पढ़ाऊँ, क्लियर पढ़ाएंगे तो ही समझ में आएगा। नोट कर लीजिए, फिर मैं आगे बताता हूँ। देखिए अब यहाँ समझते हैं, यहीं पर इसी को उठा के हम यहाँ ला रहे हैं, देखिएगा समझिएगा खूब मजा आएगा। तो कहने का अर्थ है बाबू ये वन बटा y d y by d x into में बा, इंटू में है और इतना आंसर है, तो इसको एक बार फिर से लिखते हैं, समझना। One by y d y by d x बराबर वन प्लस लॉग एक्स। तो आगे जब बढ़ोगे तो हो जाएगा d y by d x और ये वाई आके इसमें गुना हो जाएगा वन प्लस लॉग एक्स, और फिर ये y का मान कितना है सोचो, x के पावर x, तो x के power x one plus log x. अब कोई सोच रहे होगे तुम बच्चों में कि यही क्वेश्चन सबसे पहले क्यों बताए हैं, एक्सरसाइज से तो कोई क्वेश्चन बताए नहीं है, इसी क्वेश्चन को उन्होंने क्यों करा? क्योंकि बबुआ जी आप जितने भी हैं बबुआ लोग या बबुनी लोग, ये जो क्वेश्चन है ना भी भी आई क्वेश्चन है। और आप सोचेंगे कि इतना बड़ा है, बनाने में समय लग रहा है, तो चार चार नंबर में पूछता होगा, तीन तीन नंबर में पूछता होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ये एक नंबर में पूछता है। अब सोचोगे एक नंबर में इतना मेहनत नहीं, दो चार दिन जब इस पर मेहनत कर लोगे इस एक्सरसाइज पर, तो ये लल्लू लगने लगेगा, एकदम लल्लू। जैसे क्रिकेट में लॉलीपॉप गेंद होता है, बच्चा सब कुछ फेंकता है, उतना हमको नहीं आता है, उसी टाइप का ये क्वेश्चन है। इसका आंसर जबान पर याद हो जाता है, ठीक है। चलो ज़्यादा इस पर बात नहीं करेंगे, क्वेश्चन भी कराता है। तो मेरे कहने का अर्थ है कि Logarithmic डिफ्रेंसिएशन को मैंने शुरू करा आज, और डिफ्रेंशिएट x के power x with respect to x, और इसको धीरे धीरे हमने बनाया।
जिन बच्चों को बढ़िया से समझ में ना आया पाया हो तो इस वीडियो को एक बार और रिकॉल करके देख लीजिएगा, सबसे फ़ायदा हो जाएगा। फाइनली देखिए आंसर क्या आ रहा है, y बराबर x के पावर x अगर आता है तो उसका डिफ्रेंसिएशन आता है x के पावर x बॉक्स में वन प्लस लॉग x। इसको मैं फाइनली यहाँ पर एक बार फिर से लिख देता हूँ, ठीक है। देखो y बराबर इतना, तो d y by d x direct मैं लिख रहा हूँ, बराबर x के power x one plus log x। This is your answer. Bihar board में मैं जहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, बिहार बोर्ड के ज़्यादा बच्चे हैं, सीबीएसई को भी मैं पढ़ाता हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ाता हूँ। बिहार बोर्ड में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, एमसीक्यू में पूछा जाता है। एक नंबर एक क्वेश्चन आता है, उसमें चार ऑप्शन होते हैं, उस पर ये क्वेश्चन को आंसर देना रहता है। हंड्रेड परसेंट लगभग हर साल ही पूछा जाता है, कभी-कभी गैप कर देता है। सीबीएसई बोर्ड में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो Logarithmic क्वेश्चन, Logarithmic डिफरेंशिएशन का अगर एक वीवीआई क्वेश्चन देखा जाए तो ये वीवीआई क्वेश्चन है, एक नंबर आएगा बाबू। अगर कभी मिस्टेक से किस में दे देगा, सब्जेक्टिव में दे देगा, तो भले थोड़ा सा नंबर बढ़ जाएगा, चूँकि लंबा तो है ही, लेकिन बच्चों को याद हो जाता है बनाते बनाते। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया हो। एक क्वेश्चन और करते हैं बेसिक वाला ही, जैसा कि मैं बताया हूँ। उसके बाद एक और क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद धीरे धीरे हम आप लोग को आगे बढ़ाते रहेंगे। देखिए मैं मिटा रहा हूँ, देखो परेशान मत होना, मेरे साथ अगर मैथ पढ़ रहे हो ना तो ये याद रखो कि जिस लेवल पे मैं पढ़ा दूंगा, मैं स्पष्ट बोल रहा हूँ, मैं बहुत हायर लेवल नहीं जाता हूँ, लेकिन मैं प्लस टू के लेवल पर, वो बिहार बोर्ड का लेवल हो या सीबीएसई बोर्ड का लेवल हो, उससे मैं प्लस पढ़ाता हूँ, मतलब थोड़ा ज़्यादा ही पढ़ाता हूँ। इतना पढ़ा दूंगा, इतना सटीक तरीके से पढ़ा दूंगा, कोई नहीं मिलेगा इतना बेहतरीन। बहुत लोग पढ़ाता है, खींच देता है बीच में, खुद उसको नहीं आता है तो क्या पढ़ाएगा। और मेरे को देखो कोई परेशानी नहीं है यार, ऐसे बस मज़े में पढ़ा रहे हैं पढ़ा रहे हैं। कौन सा टॉपिक है जो हम नहीं पढ़ा सकते हैं मैथ में? हर टॉपिक पे काम होगा, बस समय चलता रहे। देखो अब क्वेश्चन पे आते हैं। कर डिफ्रेंशिएट ए के power x with respect to x। अब बात आती है, जब हम फार्मूला लिखाए थे तो तुम लोग को बोले थे बाबू, याद होगा तुम लोग को कि बहुत सारा फार्मूला जब कंटेंट कंटेंट मतलब लिखाते हैं, कलेक्ट कराते हैं, तो बोलते हैं कि लिख लो, समय आएगा तो प्रूफो करा देंगे। तो आ गया है आज, इसका समय आ गया है। <laughs> <laughs> इसका समय आ गया है कि इसको प्रूफ कर दिया जाए कहाँ से आता है। देखो पहले याद करा दे मैं तुम लोगों को कि अगर y बराबर आपके पास a के पावर x आता है तो इसका differentiation d y by d x जो होता है वो हो जाता है a के power x into log a, इतना हो जाता है डिफ्रेंसिएशन, याद होगा। चलो इसी को देखते हैं। सबसे पहले इसको सोल्व करते हैं, S O L U T I O N solution लिखते हैं। लेट y बराबर a के पावर x, कहोगे ठीक है, और थोड़ा थोड़ा दिमाग में घुस गया होगा कि सर अब तो लॉगरिथम पढ़ा रहे हैं तो ज़रूर लॉग लगाएंगे, हर क्वेश्चन में लॉग लगेगा बाबू, ये बात याद रखना, लॉग के बिना ज़िंदगी अब नहीं चलने वाला है, केवल 5.5 में। उसके बाद फिर नया टॉपिक निकलेगा, आसान आएगा, फिर देखते हैं इसको। तो फिर वही अंग्रेजी मीडियम में लिखेंगे, take log on both sides, दोनों तरफ लॉग लेने पर, हिंदी मीडियम के बच्चे आप सपोर्ट कीजिए, मुझे सभी से अपनापन है, सभी अपने लोग हैं, ठीक है ना, किसी से द्वेष भावना नहीं है, सब किसी से प्रेम है, ठीक है। तो हिंदी मीडियम में फिर से एक बार लिख लेते हैं, दोनों तरफ लॉग लेने पर। चलिए देखते हैं, तो जब हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे तो आएगा लॉग y बराबर लॉग a के पावर x। फिर कहानी वही कि अगर लॉग हो, m हो और पावर n हो जाए तो m, ये n को बर्दाश्त नहीं होता है, कहता है हम आगे जाएंगे, नहीं होता है। कोई छोटा छोटा बच्चा घर में, घर में चार पांच बच्चे हो ना, <laughs> ठीक है बात समझना, कहानी से समझो, चार पांच बच्चे हो ना, और दो बड़का कोनो काम करने लगा, कोनो उल्टा सीधा खेल कूद, तो छोटका जो कहता है हम करेंगे, हम करेंगे, तो वही बात यहाँ पर एन कहता है ना, हम आगे जाएंगे, हम आगे जाएंगे, तो आगे आ जाता है एन लॉग एम, ठीक है। तो उसी तरह यहाँ पर देखो एक्स लॉग ए और ये हो गया लॉग वाई। अब देखा जाए तो यहाँ पर अब इसका नेचर थोड़ा बदल गया है, एक्स वेरिएबल है और लॉग क्या है, कांस्टेंट है। देखो मान समझना क्वेश्चन, बात समझना, अगर लॉग है आ एक संगे एक्स है तो ही वेरिएबल है, लॉग है, अगर एक संगे एक्स स्क्वायर है तब वेरिएबल है, लॉग है थ्री एक्स, माने एक्स वाला कोनो सामान मान हो जाए, एक्स वाई जेड सब तो वेरिएबल मानेंगे। आ ए बी सी आ जाए, फिलहाल कहानी को समझो तो कांस्टेंट माना जाएगा। कांस्टेंट माने अचर राशि। अब देखो तो इसके आगे क्या करेंगे, कहेंगे कि भाई लॉग वाई और लॉग ए इंटू एक्स, एक के आगे पीछे कर देंगे। अब यहाँ पर लगाएंगे डिफरेंशिएशन, तो यहाँ d by d x log y और लॉग ए कहेगा हम तो बाहर हैं। आजकल में एगो वीडियो भी डाले हैं मोदी जी के नाम से, लॉग कहेगा हम तो बाहर रहेंगे, मोदी जी हैं। आई हो गया d by d x x. अब बाबू देख, याद रखना सब, ये वाला टर्म खूब आएगा, d by d x log y. एक बार और बता दे रहे हैं, उसके बाद टेक्निक बता दे रहे हैं, फटाक दे लिख देना, कोनो मास्टर साहब नहीं काटेंगे, ठीक है। अब समझो, यहाँ पर कहोगे कि डी बाई डी वाई, काहे कि एक का बैलेंस करना होगा चेन रूल से, log y d y by d x, इसको कहोगे लॉग ए तो अपना जगह ठीक है बा, इसका कहोगे एक, क्योंकि d by d x of x का डिफरेंशिएशन is one होता है, ठीक है। <laughs> आगे देखो, अब इसको जब बनाओगे ना तो क्या आएगा भाई, इसका आएगा वन बट्टा y d y by d x. तो मेरे बबुआ लोग, और इसका आ गया लॉग ए। फिलहाल इतना समझो। तो कहने का अर्थ ये है, देखो इसको मैं समझा रहा हूँ, इतना को, इसको समझना, ये वाला समझना, ठीक है ना, कि अगर कभी तुमको, अब आगे के क्वेश्चन में मैं भी थोड़ा फास्ट कराऊंगा, डी बाई डी एक्स और लॉग वाई अगर आ जाएगा तो इसका डिफ्रेंशिएशन डायरेक्ट लिखना वन बट्टा y d y by d x. देखो दो स्टेप एक स्टेप खाओगे ना तो ही आगे बढ़ोगे। देखो हाई स्टेप को खा गए तो one by y d y by d x आया कि नहीं, आना ही है भाई, वही होता ही है, तो कहाँ से दूसरा थोड़े आएगा। अब देखो इसको आगे बढ़ाते हैं, यहाँ पर हटाते हैं, मजा आएगा बाबू, मेरे साथ पढ़ोगे ना आप, बहुत मजा आएगा, थोड़ा नहीं बहुत ढेर सारा। बस वीडियो अच्छा लगे, समझ में आए तो शेयर सब्सक्राइब कराओ, थोड़ा सा इधर उधर शेयर करो, पटना दिल्ली मुंबई इधर उधर पहुंचाओगे, देश विदेश, तब ना मजा आएगा। एनर्जी लेवल बढ़ना चाहिए मेरा, ठीक है। देखो तो अब आया बाबू मेरे कि d y by d x बराबर वाई इंटू लॉग ए, क्यों? क्योंकि ये वाई हो गया इधर आके मल्टीप्लाई, और फिर वाई का मान ए के power x into log a. तो मैंने जैसे आप लोग को क्लासरूम में बोला था कि ये भी फार्मूला प्रूफ हो गया आज।
यानी कि y बराबर a के पावर x, तो dy by D x का मान होता है a के power x into log a, जैसा कि मैंने आज प्रूफ करा दिया। तो ये सब लॉगरिदम है, Logarithmic डिफ्रेंसिएशन पर ये सब बनता है। आपको समय देना पड़ेगा थोड़ा सा, तभी मज़ा आएगा। और गारंटी है मेरी कि मैं ऐसा पढ़ाऊँगा कोई नहीं पढ़ा सकता, हाई लेवल पर मैं पढ़ाऊँगा आपको, और सटीक तरीके से, आसान तरीके से, आसान भाषा में। आशा करते हैं क्वेश्चन बन गया होगा, समझ में आ रहा होगा। दिक्कत हो रहा हो तो वीडियो को एक बार और रिकॉल करके देख लीजिएगा। मैं अब एक क्वेश्चन 5.5 से लेकर आ रहा हूं, संभवतः वो आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ और बातें करेंगे। लिख लीजिए पहले, हम्म, ठीक। तो मैं ये बता दूं कि ये देखिए, समय बहुत न लगता है। Y बराबर a के पावर x, तो इसका मतलब हो जाएगा d y by d x बराबर a के power x into log a। ये आपका आंसर हो गया। अब मैं ये हटा रहा हूँ और मैं फिर से बोल दूँ, मैं 5.5 का एक क्वेश्चन नंबर 1 कराने जा रहा हूँ, जो कि बेहतरीन क्वेश्चन है, ज़बरदस्त क्वेश्चन है। समय लगेगा 10 मिनट, कम नहीं लगेगा। आप एक एक करके पूरे वीडियो को देखिएगा, गारंटी है आपकी समझ बढ़ जाएगी। ठीक है, देखते हैं। मैं पूरे बोर्ड को साफ कर देता हूँ। पढ़िएगा तो बहुत मज़ा आएगा, नहीं पढ़िएगा तो मैं क्या कर सकता हूँ। सपोर्ट कीजिएगा तो और फ़ायदा होगा। देखिए फिलहाल आते हैं टॉपिक पर। तो मैं यहाँ पे लिख दिया मैंने एक्सरसाइज 5.5 और यहाँ मैंने लिखा क्वेश्चन नंबर 1। मैं एक बार फिर से देख लूँ कैसा जा रहा है। हम्म, ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 का। तो आप लोग निकाल लेंगे, लिखा हुआ है एक्सरसाइज 5.5 में, इंग्लिश मीडियम में लिखा हुआ है differentiate the follow the given functions, ऐसे ही करके फिर से एक बार सही से बोल रहे हैं, differentiate the functions given in exercise 1 to 11 with respect to x. यानी 11 को क्वेश्चन है, थोड़ा समय लगेगा लेकिन देखिए कितना मज़ा आता है। यानी कि 1 से 11 तक के सभी प्रश्नों को डिफ्रेंशिएट करना है। देखते हैं कैसे बनता है। सबसे पहले हम क्वेश्चन लिखते हैं बच्चों, लिखते हैं हिंदी मीडियम अंग्रेजी मीडियम दोनों मिला के चलेंगे। लेट, लेट का हिंदी होता है माना, ठीक है, y बराबर cos x into cos two x into cos three x. ये आपके क्वेश्चंस हैं, जहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा। क्वेश्चन मैंने लिख दिया, हंड्रेड परसेंट मज़ा आ जाएगा, मैं गारंटी दे रहा हूँ। देखो अब जब इसको आगे लेके बढ़ोगे तो फिर वही लिखोगे take log on both side. मैं बोल दे रहा हूँ, आदत बन जाएगी, फिर से बोल दे रहा है take log on both side. Hindi medium में लिखोगे दोनों तरफ लॉग लेने पर। अब बात करते हैं, देखो यहाँ पर हम डायरेक्ट अब लिख बोल चुके हैं, इसलिए लॉग लगा देते हैं, थोड़ा पेपर बचेगा यहाँ पर। और यहाँ लगा cos log cos x cos two x cos three x. जो बच्चे घर पे पढ़ रहे हैं इस कोरोना काल में भी अपने आप को मैनेज करके समझ के उनकी पढ़ाई आगे बढ़ रही है। आप में से कुछ बच्चे अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो आपकी पढ़ाई नहीं बढ़ रही है। तो आप लोगों से यही कहना है कि आप सभी पढ़ें, थोड़ा थोड़ा करके तो पढ़ाया जा ही रहा है, ऐसा तो नहीं है कि पढ़ाई बंद कर दिया गया है, तो पढ़ें। मोदी जी ने कहा भी है सबका साथ सबका विकास, सब पढ़े सब बढ़े। देखिए तो अब इतना हो गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे लॉग y को y रहने दीजिए, यहाँ लिखिए log cos x plus log cos two x plus log cos three x. कहोगे सर ये कैसे हुआ, हाउ हाउ कैसे? हाँ देखो हम लिखेंगे कि अगर लॉग हो और m और n हो तो हम बोले हैं कि लॉग m plus log n हो जाता है। तो अगर उसी तरह ज़्यादा हो, m हो n हो या p हो, तो लॉग m plus log n और प्लस लॉग p टूट जाएगा, इसको बर्दाश्त ही नहीं होता है। ठीक है, पहले नोट कर लो, मैं धीरे धीरे पढ़ा बोला हूँ ना, दस मिनट लगेगा लगेगा, नोट कर लो पहले। चलो फार्मूला नोट कर दिए होगे, ज़्यादा दिक्कत हो रहा हो तो वीडियो पॉज कर दिया करना, ठीक है, हटा रहे हैं। अब देखो अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ डिफ्रेंसिएशन लगा देते हैं, d by d x log y, और यहाँ भी लगा देते हैं d by d x log cos x, फिर लिखते हैं d by d x log cos two x, फिर लिखते हैं d by d x log cos three x. सोचेगा ये सही है, हाँ जी सही है। अब इसका जो है मैंने पीछे दो वीडियो दो क्वेश्चन कराए हैं, उसमें मैं इसका आंसर बता दिया हूँ, तो इसका आंसर मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, वन बट्टा y d y by d x, पीछे बता दिया हूँ। इसको थोड़ा धीरे धीरे अरेंज करना होगा, जिसका नाम है चेन रूल। चेन रूल पर अरेंज करना होगा। थोड़ा आराम से समझो, मैं फिर पढ़ा रहा हूँ, बस करते रहो, लिखते रहो। हाँ देखो, तो यहाँ यहाँ पर चेन रूल लगाएंगे तो यहाँ लगेगा डी बाई डी, लॉग के साथ कॉस है तो यहाँ कॉस एक्स लग जाएगा, यहाँ लॉग कॉस एक्स हो गया, फिर डी कॉस एक्स है और यहाँ डी एक्स है। सब बात, बात को समझना बाबू, ये सब तुम्हारा चेन रूल चल रहा है। पहला पार्ट का काम तमाम, अब दूसरा part, d by d cos two x log cos two x d cos two x, ये सब चेन रूल है, प्लीज समझिएगा। D two x d two x by d x, दूसरा पार्ट हो गया। तीसरा पार्ट देखिए, इसीलिए मैं बोला हूं ये सब क्वेश्चन थोड़ा समय लेगा, आपको सब कुछ समझ के रखना पड़ेगा। आगे देखिए, इस बात इसको बता रहा हूं प्लस में d by d cos three x log cos three x d cos three x d three x d three x by d x, इसको भी मैंने कर दिया, समझना सब अच्छे से बच्चों। अब देखो यहाँ पर आओगे तो यहाँ होगा वन बटा y d y by d x, ये ठीक है। अगर इस बात को देखा जाए तो ये लॉग के साथ कॉस है, यहाँ भी कॉस है, तो इसका डिफ्रेंसिएशन होगा वन बटा कॉस एक्स, और कॉस एक्स का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन एक्स।
प्लस इसका होगा, ये उन्हीं बच्चों को ज़्यादा समझ में आएगा जो चेन रूल अच्छे तरीके से कर पाते हैं, अदरवाइज प्रॉब्लम होगी, ठीक है। इसका होगा one by cos two x, और यहाँ होगा माइनस साइन टू एक्स, और ये टू का टू हो जाएगा। ये हो जाएगा one by cos three x minus sine three x into three. एक बार इसको और ऑपरेट करते हैं तब समझ में आएगा आपको। ये सब बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं बाबू, इतने बड़े बड़े क्वेश्चंस क्लासरूम में ही पढ़ाए जा सकते हैं, आज ऑनलाइन भी पढ़ाया जा रहा है। अब देखो ये हो जाएगा माइनस साइन एक्स बटा कॉस एक्स, ये हो जाएगा minus two sine two x बटा कॉस टू एक्स, ये हो जाएगा minus three sine three x बटा कॉस थ्री एक्स। इतने टर्म जा रहे हैं, देखो इतना बकवास सा चीज इतना बन चुका है। माइनस वगैरह का ध्यान रखना, मैं ऊपर भी कराऊंगा, पहले नोट कर लो, एक मिनट का समय देते हैं आपको, नोट कीजिए, लास्टे चल रहा है। वीडियो फास्ट लगे तो पॉज कर दिया करना। चलो मैं ऊपर बताता हूँ, यहाँ पर इरेज कर दे रहा हूँ, यहाँ पर यहीं पर बता रहा हूँ। अब देख भाई, सबसे पहले इसको लिखना कि वन बाई वाई है और d y by d x है, फिर माइनस इसमें से इसमें से इसमें से कॉमन कर लेना, कहिए माइनस बाहर आज आ बाहर आइए, माइनस बाहर आ जाएगा। साइन एक्स बटा कॉस एक्स को टेन एक्स लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो टू टेन टू एक्स, इसको लिख सकते हो थ्री टेन थ्री एक्स। कहोगे कि सर इतना तो हो गया, आगे क्या होगा? आगे वही होगा, एकदम फ्रेश बनेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब देखो ये y कहेगा हम उधर जाएंगे तो ये उधर चला जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा d y by d x बराबर माइनस वाई, माइनस यहाँ वाला y इधर से गुना हो गया, Tan x two tan two x और थ्री टेन थ्री एक्स। आशा करते हैं समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखो एक स्टेप मैं यहाँ पे इरेज करके आपको फाइनल टच दे रहा हूँ। देखो so finally we have d y by d x equal to बबुआ जी लोग minus cos x cos two x cos three x. कहोगे ये कहाँ से आ गया? देखो y है, y का मान इतना दिया हुआ है, ये हमेशा लिखाएगा tan x two tan two x three tan three x. आशा करते हैं कि तुम सबको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा बाबू। वीडियो का लेंथ काफ़ी बढ़ गया, 40 मिनट से ज़्यादा का वीडियो हो चुका है। तीन क्वेश्चन मैंने बताया, लेकिन बात ये है कि बड़े धीरे धीरे बड़े सलीके से मैंने पढ़ाया। मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि क्लासरूम टाइप ही पढ़ाई होगा, मज़ा में पढ़ाई होगा, तो मैंने पढ़ाया और अच्छा भी लगा होगा आपको। आशा करते हैं समझ में आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे वीडियो को, और वीडियो को फैला देंगे जहाँ तहाँ जिन जिन दोस्तों के पास फैलाना हो, आपके जितने भी दोस्त हो, ठीक है। तो ये आपका लगभग d y by d x बराबर minus cos x into cos two x into cos three x bracket में tan x plus two tan two x plus three tan three x. ये आपका एक्सरसाइज 5.5 का क्वेश्चन नंबर वन का टोटली सॉल्यूशन हो गया। इसमें क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, फिर भी धीरे धीरे करके मैं करा दूंगा क्वेश्चन। आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है, आप लोग बस वीडियो ध्यान से देखो, बढ़िया से समझो, मैं पढ़ाता रहूँगा और पढ़ाई आगे बढ़ता रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। बाय बाय, टेक केयर बच्चों।